Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, इस टॉपिक के ऊपर मैंने कुछ समय पहले एक वीडियो अपलोड किया था जहां पे मैंने आपको बताया था कि बाइक का कौन सा पार्ट कब और कितने किलोमीटर पे चेंज करना चाहिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे कि कार का पार्ट अकॉर्डिंग टू पार्ट का कंडीशन कब और कितने किलोमीटर में चेंज करना चाहिए। अब फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें बहुत अच्छी तरह से कार तो चलाना आता है, लेकिन कार के पार्ट से रिलेटेड टेक्निकल नॉलेज बहुत ही कम या ना के बराबर होता है। और जब वैसे लोग सर्विस सेंटर या फिर लोकल गैरेज में अपनी गाड़ी को लेके जाते हैं तो मैकेनिक जिन जिन पार्ट्स को चेंज करने को कहता है वो चेंज करवा लेते हैं, जिन्हें नहीं कहता है वो नहीं करवाते हैं, और उनसे बहुत सारे पैसे तो लग जाते हैं, लेकिन आपको पता ही नहीं होता है कि क्या सच में उन पार्ट्स को उस वक्त चेंज कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं जाते हुए बहुत ही आसान लफ्ज़ों में मैं आपको समझाऊंगा कि अकॉर्डिंग टू आपका गाड़ी और आपका पार्ट आपको कब किन पार्ट्स को चेंज कराना चाहिए। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि कार का पार्ट का चेंज इंटरवल पूरी तरह से डिपेंड करता है कि कार कौन सी है, कौन सी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की कार है, किस चीज़ के ऊपर चलती है, पेट्रोल या डीजल किसके ऊपर चलती है, कार का मॉडल क्या है, कौन से साल में मैन्युफैक्चर हुआ है, कहाँ पे वो कार चलती है, और इन सब चीज़ों को जानने में आपकी हेल्प करेगा आपकी कार का ऑनर मैनुअल। जी हाँ, जब आप गाड़ी को ख़रीदते हो तो आपको गाड़ी के साथ एक सर्विस बुक, जिसे हम लोग ऑनर मैनुअल भी कहते हैं, वो दिया जाता है। उसमें ये सारा ही डेटा आपको मिल जाएगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले Engine oil और Engine Oil filter की बात करते हैं। आसान लफ्ज़ों में कहें तो Mobil और Mobil filter. अब फ्रेंड्स देखिए, जो Mobil होता है आपकी गाड़ी का, उसका काम होता है कि आपके गाड़ी के Engine के जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है, जैसे कि piston, cylinder liner, cylinder block, crank shaft, cam shaft, bearings, इन सबको ये जो Mobil होता है वो लुब्रिकेट करते रहता है। आसान लफ्ज़ों में कहें तो इन पार्ट्स में वो जंग लगने से बचाता है, इन पार्ट्स का आपस में फ्रिक्शन होने से उसे बचाता है ये Mobil. और ये जो Mobil filter है उसका काम होता है कि जैसे जैसे Mobil काम करते जाता है, Engine में रनिंग होते जाता है उसका, तो वो गंदा होते जाता है, तो Mobil filter जो होता है वो उस Mobil को क्लीन करते जाता है। इसलिए सही समय पे Mobil का चेंज होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब ऑन एन एवरेज जो एक कार होता है, एक गाड़ी होता है, उसका Mobil हर सात हज़ार से लेकर दस हज़ार किलोमीटर के बीच में एक बार ज़रूर से चेंज हो जाना चाहिए। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जब भी आप अपने कार को सर्विसिंग के लिए लेके जाओ या फिर हर सात से दस हज़ार किलोमीटर में एक बार Mobil को ज़रूर से चेंज कर लो। अब यहाँ पे सवाल है कि आपको कौन सा Mobil यूज़ करना चाहिए अपने गाड़ी के लिए, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि देखिए आपका जो ऑनर मैनुअल है आप वहाँ पे चेक कर लो कि फुल्ली सिंथेटिक बोला गया है या सेमी सिंथेटिक बोला गया है, कौन सा Mobil रिकमेंड किया गया है, किस ग्रेड का Mobil रिकमेंड किया गया है, आप वही Mobil अपने कार में डलवाओ।
अगला पार्ट है Air filter. अब फ्रेंड्स, Air filter के साथ ऐसा है कि अक्सर क्या किया जाता है कि Air filter में जितनी भी गंदगी होती है उसमें हवा मारा जाता है, एयर मार के उसे साफ़ कर दिया जाता है और उसे वापस से लगा दिया जाता है। अब सबसे पहले मैं आपको आसान लफ्ज़ों में समझाता हूँ कि Air filter का काम क्या होता है आपके कार में। तो देखिए, आपका कार जो भी हो, चाहे पेट्रोल का हो चाहे डीजल हो, वो पावर प्रोड्यूस करता है जब पेट्रोल या फिर डीजल इंजन के सिलेंडर के अंदर में जाके जलता है, उससे पावर मिलता है गाड़ी को। लेकिन सवाल ये है कि क्या पेट्रोल और डीजल अकेले जलता है? जी नहीं, पेट्रोल हो या फिर डीजल हो, ये एयर के साथ मिक्स होके इंजन के सिलेंडर के अंदर में जलता है। अब ये एयर कहाँ से आता है? तो ये आता है एयर एटमॉस्फेयर से, जो बाहरी वातावरण है वहाँ से एयर आता है। और वो जो एयर होता है वो क्लीन नहीं होता, उसमें डस्ट होता है, पार्टिकल्स होता है, इम्प्योरिटीज़ होता है एयर में, और इस एयर को, इस हवा को साफ करता है आपके गाड़ी में लगा हुआ ये Air filter. इसलिए ये भी जानना जरूरी है कि Air filter को आपको कार में कब चेंज करना चाहिए। अब Air filter का जो लाइफ है वो पूरी तरह से डिपेंड करता है कि आपकी गाड़ी कहाँ पे चल रही है, उस एरिया में जहाँ पे डस्ट है, धूल है, मिट्टी है, या फिर उस एरिया में जहाँ पे वातावरण क्लीन हो, जहाँ पे जहाँ पे मिट्टी वगैरह कम हो। तो अगर Air filter यानी जो कार है आपकी वो वैसी जगह पे चल रही है जो क्लीन जगह है, साफ़ सुथरी जगह है, तो वहाँ पे इसका लाइफ 30 से चालीस हज़ार किलोमीटर तक होता है, इतना चल सकता है। वहीं दूसरी तरफ जहाँ पे गंदगी वगैरह ज़्यादा हो, धूल में, वातावरण में, वहाँ पे क्या होता है, इसका जो लाइफ होता है वो अक्सर देखा गया कि पंद्रह हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार किलोमीटर तक होता है। लेकिन मैं आपको कह दूँ कि ऐसा नहीं है, इससे ज़्यादा भी चल जाता है, लेकिन ऑन एन एवरेज जितना मैंने आपको बताया है उस ड्यूरेशन में आपको अपना Air filter ज़रूर से चेंज करा लेना चाहिए। नेक्स्ट पार्ट है ब्रेक पैड्स। अब फ्रेंड्स, ब्रेक पैड्स का लाइफ पूरी तरह से डिपेंड करता है कि कार को कैसे चलाया जा रहा है और कहां पर चलाया जा रहा है। अक्सर जब कार में जो ब्रेक को बहुत ज़्यादा हार्डली अप्लाई किया जाता है तो उससे क्या होता है कि जो ब्रेक पैड है वो रोटर के साथ लगातार घिसते जाता है और लाइफ कम होते जाता है। दूसरा, अगर कार को ज़्यादातर वैसे जगह पर चलाया जाता है जहाँ पर भीड़ भाड़ है तो वहाँ पर तो हम लोगों को ब्रेक अप्लाई करना ही पड़ता है, उससे भी लाइफ कम हो जाता है। लेकिन ऑन एन एवरेज देखा गया है कि जो ब्रेक पैड का लाइफ होता है कार का वो पचास हज़ार से लेकर एक लाख किलोमीटर तक होता है। आपको क्या करना होगा कि आप जब भी सर्विसिंग कराओ तो आपको अपना ब्रेक पैड जरूर चेंज करा ले, कि चेक कर ले कि कैसा कंडीशन में है और उस हिसाब से आप चेंज कराएं। इसके लिए आप अपने कार का ऑनर मैनुअल को भी देख सकते हैं कि वहाँ पे क्या रिकमेंड किया गया है। फ्रेंड्स, वैसे कहते हैं ना कि जल है तो जीवन है, तो कार के केस में मैं कहूँगा कि अगर ब्रेक्स है तो जीवन है। नेक्स्ट पार्ट है Brake components, जैसे कि brake caliper, wheel cylinder, master cylinder. अब फ्रेंड्स, होता ये है कि ब्रेक पैड्स के ऊपर में तो हर कोई ध्यान देता है कि उसे कब चेंज कराना है, लेकिन ये जो Brake components है, calipers, wheel cylinder, master cylinder, इसके ऊपर किसी का ध्यान जाता नहीं है और लोग इसे चेंज कराते भी नहीं है। अब फ्रेंड्स, इन पार्ट्स का भी ऑन एंड एवरेज एक लाइफ होता है और उस टाइम पे इन्हें चेंज करा लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप इन्हें चेंज नहीं कराओगे तो इनके वजह से भी आगे जाके ब्रेक फेलियर का केस देखने को मिलता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप टाइम टाइम से इन्हें चेक चेक करते रहे और इनका जो लाइफ होता है वो अराउंड एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर से लेकर डेढ़ लाख किलोमीटर तक होता है। इतने किलोमीटर के आसपास इन्हें ज़रूर से चेंज करा लेना चाहिए। नेक्स्ट पार्ट है बैटरी। अब फ्रेंड्स, आपके कार के इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स के सही काम करने की जिम्मेदारी होती है बैटरी के ऊपर में, और बैटरी इन्हें इलेक्ट्रिक पावर भेजता है। अब फ्रेंड्स देखिए, बैटरी का लाइफ पूरी तरह से डिपेंड करता है कि बैटरी किस मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की है, लेकिन अक्सर देखा गया है कि ऑन एन एवरेज जो बैटरी का लाइफ होता है वो होता है चार साल से लेकर पाँच साल तक। कई बार इससे ज़्यादा भी चल जाता है और कई बार इससे पहले भी बैटरी डाउन हो जाती है, लेकिन एवरेज मैंने आपको लाइफ बता दिया है। तो अगर आप अपने कार का मेंटेनेंस का पूरा ख्याल रखते हो तो आप चार से पाँच साल में एक बार बैटरी को अपने कार की ज़रूर चेंज करा लें। अगला पार्ट है Spark plug. बहुत ही इंपॉर्टेंट ये कंपोनेंट होता है और बहुत ही कम लोग इसको चेंज करने के ऊपर में ध्यान देते हैं। दो कंडीशन में ज़्यादातर लोग चेंज करते हैं, या तो इंजन ख़राब हो जाए या फिर अगर गाड़ी में आपका क्रैंकिंग वगैरह का प्रॉब्लम हो, स्टार्ट करने में प्रॉब्लम हो, तो ही इसके ऊपर में ध्यान जाता है। लेकिन Spark plug का भी एक लाइफ होता है। सबसे पहले मैं आपको आसान लफ्ज़ों में इसका काम बता देता हूँ। देखिए, आपकी गाड़ी के इंजन के सिलेंडर के अंदर में जो एयर और फ्यूल जल रहा है, एयर और पेट्रोल, उसको जलाने का काम होता है इस Spark plug का। Spark plug स्पार्क एमिट करता है, या आसान लफ्ज़ों में कहें तो चिंगारी निकलता है उससे, जिसके वजह से एयर और पेट्रोल जलता है, गाड़ी का इंजन पावर प्रोड्यूस करता है। तो इसको भी टाइम टाइम से चेंज करा लेना चाहिए। बहुत ही महंगा कंपोनेंट तो है नहीं, बहुत ही सस्ता होता है और इसका जो लाइफ होता है वो होता है एक लाख से लेकर एक लाख तीस हज़ार किलोमीटर तक। इस बीच में इसे एक बार ज़रूर से चेंज करा लेना चाहिए। अगला पार्ट है clutch. फ्रेंड्स, clutch के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि clutch का लाइफ पूरी तरह से डिपेंड करता है कि आपका गाड़ी का मॉडल कौन सा है और किस टेक्नोलॉजी का वहाँ पे यूज़ किया गया है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि clutch के लिए आप अपने गाड़ी के ऑनर मैनुअल में जो ड्यूरेशन दिया हुआ है आप उसे ही फॉलो करें। लेकिन ऑन एन एवरेज मैं आपको बता भी देना चाहता हूँ कि जो clutch का लाइफ होता है वो इन जनरल डेढ़ लाख किलोमीटर के आसपास होता है, अगर सब कुछ ड्राइविंग कंडीशन सही हो तो। इसके लिए लेकिन आप अपने ऑनर मैनुअल को ज़रूर फॉलो करें। अगला पार्ट है Timing belt और timing chain. अब देखिए, कुछ गाड़ियों में Timing belt लगा हुआ होता है और कुछ गाड़ियों में timing chain लगा हुआ होता है। दोनों का काम एक ही होता है। ये दोनों ही कंपोनेंट जो होते हैं वो जो क्रैंक शाफ्ट और कैम शाफ्ट होता है इनके बीच में लगा हुआ होता है। क्रैंक शाफ्ट जो घूमता है तो इस रोटेशनल पावर को ये जो timing chain हो या चाहे Timing belt हो वो कैम शाफ्ट में भेजता है। बदले में कैम शाफ्ट आपके कार के इंजन के इंटेक और एग्जॉस्ट वाल्व को ओपन और क्लोज करता है। अब देखिए, Timing belt का लाइफ कम होता है, timing chain का लाइफ ज़्यादा होता है। तो अगर आपके कार के इंजन में Timing belt लगा हुआ है तो इसका लाइफ अराउंड एक लाख से एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर के आसपास होता है। कई बार इससे ज़्यादा भी चल जाता है, लेकिन ऑन एन एवरेज ये लाइफ होता है।
Timing chain की बात करें तो अक्सर देखा गया है कि जो Timing chain का लाइफ होता है वो आपके कार के लाइफ के बराबर होता है और इसे बार-बार चेंज नहीं करना पड़ता है। फिर भी इसका जो लाइफ होता है वो आराम से ढाई लाख तीन लाख किलोमीटर से ज़्यादा होता है। तो ये था Timing chain और Timing belt. नेक्स्ट है fuel pump. Friends, in general देखा गया है कि कार के फ्यूल पंप का जो लाइफ होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, अराउंड डेढ़ लाख से दो लाख किलोमीटर तक होता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ये भी फ्यूल पंप भी होता है। तो आप इसे भी रेगुलर इसका मेंटेनेंस करते रहे और चेक करते रहे कि ये सही से अपना काम को परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है, या फिर आप इसे डेढ़ लाख से दो लाख किलोमीटर के बीच में एक बार चेंज करा ले। अगला पार्ट है alternator. अब फ्रेंड्स, alternator का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और इसका काम होता है कि जब आपकी गाड़ी रनिंग में होती है उस टाइम पे ये alternator आपके कार के बैटरी को चार्ज करते रहता है। अब जो नई गाड़ियाँ होती है उसका alternator का लाइफ बहुत ज़्यादा होता है, ऑलमोस्ट कार के लाइफ के बराबर ही जो alternator उसका लाइफ होता है। लेकिन कई बार जो पहले की गाड़ियाँ थी वहाँ पर देखा गया है अगर आपके पास पुरानी गाड़ी है तो जो alternator का लाइफ है वो अक्सर एक लाख से डेढ़ लाख किलोमीटर तक पुरानी गाड़ियों में देखा गया है। अब फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हम लोग सर्विसिंग का। अब देखिए, सर्विसिंग से रिलेटेड बात ऐसा है कि बहुत से लोग अपनी गाड़ी से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, करना भी चाहिए। अक्सर लोग कार की सर्विसिंग बहुत से लोग टाइम टाइम से कराते हैं, दो तीन चार हज़ार में ही करा लेते हैं क्योंकि उनको पता ही नहीं होता सही टाइमिंग क्या है। और बहुत से लोग आराम से बारह हज़ार पंद्रह हज़ार चलाने के बाद करते हैं। फ्रेंड, जो सही ऑन एन एवरेज देखा गया है हर कार के लिए कि हर कार की सर्विसिंग साल में एक बार ज़रूर होनी चाहिए, या फिर दस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद अराउंड नौ हज़ार दस हज़ार किलोमीटर के आसपास गाड़ी को चलाने के बाद आपको एक बार ज़रूर से सर्विसिंग करा लेना चाहिए। हाँ, अगर बीच में प्रॉब्लम हो जाए और आप पहले भी कराना चाहते हो तो करा लो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप उससे ज़्यादा लेट नहीं करें। दस हज़ार किलोमीटर या फिर साल में एक बार तो आप अपने कार की सर्विसिंग ज़रूर करा लें। तो फ्रेंड्स, ये था कार के इंपॉर्टेंट पार्ट्स रिलेटेड कुछ maintenance tips. I am sure ये टिप्स आपको पसंद आएगा और आपको कुछ नया जानने को मिला होगा। वैसे आपके पास कौन सी कार है, कौन से मॉडल की है और कितनी पुरानी और कितनी चल चुकी है, ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.